तो हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, अभिनंदन है। तो देखो ये क्या टॉपिक जो है ना काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है और आप लोग से उम्मीद करता हूँ कि आप पूरा वीडियो देखेंगे, क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान लोगों को डुबा देता है, ठीक है। तो काफ़ी कुछ यहाँ पे समझने वाली बात है और बहुत गौर से समझने वाली बात है और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होता है, ठीक है। Mass energy and charge distribution of fission product. चूँकि आप न्यूक्लियर CHEMISTRY पढ़ रहे हो, अगर आपको यही नहीं आया तो फिर मुश्किल है, है ना। इससे पहले हमने मास डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में पढ़ा है इसके पहले वाले वीडियो में, ठीक है। तो मास का यहाँ पे हम जिक्र नहीं करने वाले हैं, यहाँ पे एनर्जी एंड Charge distribution के बारे में पढ़ने वाले हैं। न्यूक्लियर फिजन में जानते हो कि वो दो भाग में टूटता है या दो से अधिक भाग में टूटेगा, है ना। तो उसमें मास और एनर्जी का लॉस तो होगा ही होगा, ठीक है। अब रेडियो एक्टिव डीके में भी जानते हो कई तरह की एनर्जी और रेज निकलती है, तो इन्हीं सब के बारे में हमको जानना है और पढ़ना है, ठीक है। अगर मास की बात करें तब यह लगभग 0.2 यूनिट के बराबर जो है लॉस होता है और ये नॉर्मल जो रेडियो, रेडियो एक्टिव डीके होता है उससे 100 गुना लगभग ज़्यादा इसका नुकसान जो है होता है, ठीक है। अतः ये अनुमान निकाला जा सकता है कि एनर्जी जो निकलती है वो भी काफ़ी यूजफुल होती है। एनर्जी जो है, अनुमान क्या निकालेंगे, एनर्जी जो निकलती है वो यूजफुल होती है। नाभिकीय रिएक्टर में बम्बार्डिंग कराते हैं और यूरेनियम 235 का एनर्जी जो निकलता है उसको बिजली उत्पन्न करने में लगाते हैं, ठीक है। तो ये सब कैसे होता है, कितना इसमें से एनर्जी निकलेगी, ये कैलकुलेट करने के लिए यहाँ पे आपको एक एग्जांपल लेके चलना पड़ेगा, ठीक है। Consider the following nuclear reaction. एक न्यूक्लियर रिएक्शन है यूरेनियम 235 में एक न्यूट्रॉन बम्बार्डिंग कराए, ठीक है, एक न्यूट्रॉन क्या कराए, बम्बार्डिंग कराए, तो यहाँ पे जो मोलिब्डेनम बन रहा है और लेंथेनम जो बन रहा है आप देख सकते हो, ठीक है। 42 मास वाला और 47, अ, मास बोलता हूँ एटॉमिक नंबर वाला और 57 एटॉमिक नंबर वाला बन रहा है। इसका जो मास लिखा हुआ है, है ना, इसका जो मास लिखा हुआ है वो क्या है, जैसे यहाँ पे 92 है और इसका जो मास लिखा हुआ है वो 92 का कितना दिया हुआ है, 235। तो एक्चुअल में वो क्या होता है 235.0439 और न्यूट्रॉन का मास होता है 1.0087। मोलिब्डेनम का जो मास जो यहाँ पे आया है उसका मास है 94.9, इसलिए इसको 95 लिख दिया गया है।
nine zero five seven, ठीक है। इसी तरह से ये जो इसका मास लिखा हुआ है, यहाँ पे दो न्यूट्रॉन का मास जोड़ के लिखा हुआ है। इन सबको ऐड करने पर ये जो वैल्यू निकल के आती है वो हमारे पास यहाँ पे है two thirty five point eight two nine two. तो कितना मास यहाँ से नुकसान हुआ, तो पहले हम क्या करेंगे, इसको जोड़ लेंगे और इसका जो वैल्यू है इसमें इसका जो वैल्यू आएगा उसको इसमें से हम क्या कर देंगे, घटा देंगे। तो हमने यहाँ पे जनरली जोड़ा है तो वो वैल्यू क्या आ गया है two thirty six point zero five two six, और उसमें ये वाला जो वैल्यू है हम घटा दिए two thirty five point eight two nine two. यहाँ पे वैल्यू जो आ रहा है zero point two two three four mass unit जो है मास लॉस हो रहा है, ठीक है। इस पूरे ओवरऑल रिएक्शन में zero point two two three four mass loss हो रहा है, इसको हम जीरो एम कहते हैं, ठीक है। मतलब मास लॉस हो रहा है, कितना हो रहा है, लगभग जीरो पॉइंट टू के बराबर जो हमने यहाँ पे देखा है, ठीक है। तो यहाँ पे जीरो पॉइंट टू के बराबर मास लॉस हो रहा है। अगर हम इसका फिजन एनर्जी निकालते हैं, टूटने वाली जो एनर्जी है वो निकालते हैं, तो इसका फॉर्मूला होता है one three nine into zero M delta M जो यहाँ पे हमारा निकला हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे सीधा सीधा, तो हमारा जो वैल्यू आता है वो two zero eight mega electron volt यहाँ से एनर्जी जो है निकलता है। अब ये जो एनर्जी है इसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे कैसे होगा, इसको जरा सा देख लेते हैं। क्योंकि ये टोटल एनर्जी जो है 208 mega electron volt different products में डिस्ट्रीब्यूटेड रहता है। लाइट फ्रेगमेंट मतलब जो हल्के पार्टिकल होंगे उसमें लगभग लगभग 100 mega electron volt, heavy fragment जो होंगे उसमें लगभग लगभग 67 mega electron volt plus minus five हो सकता है ये, ठीक है। इसी तरह से 2.5 न्यूट्रॉन निकलता है तो उसमें प्रत्येक न्यूट्रॉन के लिए दो mega volt mega electron volt जो है धरा हुआ है वैल्यू, तो वो हो जाता है 2.5 के लिए 5 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। अब इस तरह से अल्फा फोटोन की बात करें, अल्फा फोटोन की बात करें तो 12 और बीटा और न्यूट्रॉन्स की बात करें तो 16, तो सबको जोड़ेंगे तो हमारे पास जो वैल्यू आता है वो लगभग 200 के करीब आता है, प्लस माइनस फाइव जो है होता है। मतलब यहाँ से जो हम कैलकुलेशन निकाले हैं 208 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये कहीं ना कहीं सही है, गलत नहीं है, ठीक है। तो ये तो था आपका क्या, आ, आपका एनर्जी का distribution, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं Charge का distribution कैसे कैसे होता है। तो जब हैवी न्यूक्लियाई दो या दो से अधिक फ्रेगमेंट में टूटता है तो इनके फ्रेगमेंट्स में प्रोटॉन की संख्या भी अलग अलग होती है, मतलब प्रोटॉन ही तो क्या करेगा, Charge बताएगा, न्यूट्रॉन में तो कोई Charge होता नहीं है, ठीक है। प्रोटॉन जो उसके न्यूक्लियस में होंगे वही उसका Charge डिसाइड करेगा, है ना जी। न्यूट्रॉन में तो Charge होता नहीं है। तो यहाँ पे क्या करते हैं, एक जनरल सा रिएक्शन लेते हैं यूरेनियम 235 का ही। इसमें न्यूट्रॉन और गामा रे जो भी आपको फॉल कराना है कराओ, है ना। न्यूट्रॉन फॉल कराओगे तो एक यूनिट इसका बढ़ जाता है, 235 से 236 हो जाता है। अब ये टूटता है नियोबियम और एंटीमनी में टूटता है। इसका जो मास नंबर है वो क्या है, 99 है। इसका मास नंबर कितना है, 133 है। यहाँ एटॉमिक नंबर जो है, Charge distribution हमको पता हो, होता नहीं है जनरली, लेकिन चूंकि पता है तो यहाँ 41 है, तो यहाँ पे क्या है 51 है, कर दिए हैं, ठीक है। अब ये पूरा सीरीज देख लो, एंटीमनी से टेल्यूरियम बन रहा है, आयोडीन बन रहा है, जेंथेनम बन, जेनॉन बन रहा है, उसके बाद में सीजियम बन रहा है। इसी तरह से यहाँ पे नियोबियम से क्या बन रहा है, मोलिब्डेनम बन रहा है, टेक्नीशियम बन रहा है और रुथेनियम बन रहा है, ठीक है। रुथेनियम और सीजियम जो है ये क्या है, स्टेबल है। ये क्या है, दोनों के दोनों क्या है, स्टेबल है। मतलब रेडियो एक्टिव डीके में क्या होता है, फाइनल जो प्रोडक्ट बनता है वो स्टेबल बनता है। बाकी सबका हाफ लाइफ देख सकते हो। और ये जो सीरीज है वो आइसोबारिक सीरीज है, ठीक है। मतलब यहाँ 99 जो था, यहाँ जो 99 जो था आप देख सकते हो यहाँ पे नियोबियम में भी 99, मोलिब्डेनम में भी इसका मास 99, टेक्नीशियम में भी 99, बस प्रोटॉन की संख्या चेंज हो रही है 41, 42, 43, 44। अब ये प्रोटॉन की संख्या चेंज कैसे हो रही है, यहाँ पे चेंज हो रही है, न्यूट्रॉन टूट रहा है बीटा पार्टिकल में और एक प्रोटॉन में। जब भी कोई बीटा पार्टिकल निकलता है तो उसमें एक के जो है प्रोटॉन की संख्या बढ़ जाती है, एक प्रोटॉन की संख्या बढ़ जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे क्रमशः आपको बढ़ते हुए दिख रहा होगा 41, 42, 43, 44, सेम इसी सीरीज का भी वही कहानी है, ठीक है। जब भी एक न्यूट्रॉन जो है न्यूक्लियस में ही टूटता है एक प्रोटॉन और बीटा बीटा रे के रूप में, तो बीटा रे तो निकल जाता है लेकिन प्रोटॉन वहीं पर रह जाता है। यहाँ भी आपको बीटा माइनस लिखना पड़ेगा, मैं यहाँ पे लिखने भूल गया हूँ, ठीक है, टेक्नीशियम और रुथेनियम के बीच, ठीक है जी। ये हो गई हमारा पूरा कहानी। अब ये एक आइसोबारिक सीरीज है, मतलब मास चेंज नहीं हो रहा है, है ना। मास जो है 133 है तो लास्ट में भी 133 दिख रहा है, ठीक है। और जिसके लास्ट में क्या बन रहा है, एक स्टेबल न्यूक्लियाई बन रहा है। जो स्टेबल न्यूक्लियाई होता है उसको हम Z1 और Z2 कहते हैं, जो बीटा डीके के बाद में लास्ट में बना हुआ है। और जो Z0, Z10 और Z20 जो होता है वो इसका स्टार्टिंग वाला है। मतलब यहाँ पे नियोबियम और सीजियम, नियोबियम को हम क्या मानेंगे, Z10 और एंटीमनी को क्या मानेंगे, Z20, ठीक है। तो यहाँ कंफ्यूजन नहीं होना है आपको।
तो ये हो गया आपको Z1, Z2 और Z10 और Z20 जो है आपको जानना है। Z10 और Z20 क्या है, प्राइमरी फिजन द्वारा बना हुआ फ्रेगमेंट है जिसका हाफ लाइफ बहुत कम होता है। इसका Charge जो है डायरेक्टली नहीं जाना जा सकता। इसको जानने के लिए हम theory of equal charge displacement use करते हैं, ठीक है। अब theory of equal charge displacement क्या कहता है, इसके अनुसार Z10 और Z20 को Z1 और Z2 का इक्विडिस्टेंस माना जाता है। इक्विडिस्टेंस क्या होता है, समान लंबाई वाला रिएक्शन, ठीक है, समान लंबाई वाला रिएक्शन मानते हैं। भले ही वो लंबा है छोटा है वो अलग बात है, लेकिन हम इसको क्या करते हैं, इक्विडिस्टेंस मानते हैं, इक्विडिस्टेंट, ठीक है। तो इसके अनुसार क्या हो जाएगा फॉर्मूला, अगर हम इसको इक्विडिस्टेंट माने तो Z one minus Z one zero is equal to Z two minus Z two zero होगा, ठीक है। इक्वेशन नंबर फर्स्ट, अगर इसी से हम Z2 की वैल्यू निकालें, Z20 की वैल्यू निकालें, Z20 की वैल्यू क्या हो जाएगी, Z2 यहाँ से इधर आ गया तो ये पॉजिटिव हो गया, ठीक है। बाकी ये दोनों टर्म इधर लेफ्ट साइड में चले जाएंगे, राइट साइड में चले जाएंगे। Z2 तो Z2 जैसे का है वैसे ही है। हम यहाँ पे थोड़ा सा इसको हटाते हैं, ठीक है। Z2 है वो Z2 जैसा ही है, Z1 यहाँ पे पॉजिटिव है, इधर इधर शिफ्ट हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। इसी तरह से Z10 जो है यहाँ पे नेगेटिव है, इधर शिफ्ट हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। Z20 की हमको वैल्यू जो है मिल गई इक्वेशन नंबर टू के हिसाब से, ठीक है। अब हम यहां से अगर Z1 को इधर शिफ्ट करा देते हैं तो हमको क्या मिल जाएगा, माइनस जेड वन जीरो का वैल्यू मिल जाएगा, तो इक्वेशन नंबर थ्री हो जाएगा। तो कुछ नहीं कराना है आपको, सिर्फ इस पॉजिटिव Z1 को कहाँ ले आना है, इधर ले आओगे तो क्या बन जाएगा, नेगेटिव Z1 बन जाएगा, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। देखो यहीं पे सारा कंफ्यूजन होता है, सारा कंफ्यूजन यहीं पे होता है, तो ध्यान से देखो, आपको इक्वेशन नंबर टू और इक्वेशन नंबर थ्री को याद करके रखना है। अब मैं सोचता हूँ आप नोट बनाते हुए चल रहे हो तो बार बार ऊपर जाने की जरूरत नहीं होगी। मैं इक्वेशन नंबर टू बोलूँगा तो आपको इक्वेशन नंबर टू जो है आपकी कॉपी में राइट दिखा लिखा हुआ होना चाहिए, क्योंकि स्लाइड को मैं ऊपर कर रहा हूँ, ठीक है, बार बार मैं ऊपर नहीं कर सकता। अब इक्वी डिस्टेंस वाला फार्मूला से ही जेड एफ क्या है, पेरेंट, पेरेंट मतलब क्या बोलना चाहिए, जो टूट रहा है, जिसका फिजन हो रहा है, पेरेंट न्यूक्लियाई है, ठीक है। जेड एफ क्या है, पेरेंट न्यूक्लियाई का हम, क्या बोलते हैं, प्रोटॉन का नंबर है, Charge नंबर है, ठीक है। प्रोटॉन की संख्या ही Charge दिखाता है, पहले ही बता चुका हूं। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, जो पेरेंट न्यूक्लियाई है वो दो भाग में टूट रहा है, कौन कौन सा, जेड वन ज़ीरो और जेड टू ज़ीरो, है ना, पहला फ्रेगमेंट यही है। अब यहाँ से अगर हम जेड वन की वैल्यू निकालें या जेड टू की वैल्यू निकालें तो सिंपल सा मैथमेटिक्स करके हमको इक्वेशन नंबर पाँच और इक्वेशन नंबर छः जो है मिल जाता है। जेड वन की वैल्यू निकालेंगे तो जेड टू को इधर शिफ्ट करा देंगे तो माइनस जेड टू हो जाएगा, जेड टू जीरो है ना, यहाँ पे जीरो छूटा हुआ है। अब जेड टू जीरो की वैल्यू निकालेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो जेड टू यहाँ पे जीरो कहाँ छुपा छूटा हुआ है दिखा देता हूँ मैं, यहाँ पे, यहाँ पे है ना, यहाँ पे जीरो लगा लेना, ठीक है, क्योंकि जेड टू जीरो है यहाँ पे, इधर शिफ्ट होगा तो जेड टू जीरो माइनस में आ जाएगा। अब जेड वन को शिफ्ट कराओगे तो जेड वन जीरो माइनस में आ जाएगा, ठीक है। अब यही दो इक्वेशन है जिसकी सहायता से हम जेड वन और जेड टू की वैल्यू, जेड वन जीरो और जेड टू जीरो की वैल्यू निकालेंगे। इक्वेशन नंबर पाँच, इक्वेशन नंबर पाँच में माइनस सॉरी जेड टू की वैल्यू रखने पर, जेड टू की वैल्यू क्या है भाई, जेड टू की वैल्यू है Z two minus Z one है ना, प्लस जेड वन जीरो, तो यही वैल्यू हम यहाँ पे रख देते हैं। तो जो जो उसका सॉल्यूशन होगा वो कुछ इस तरह से होगा। चूंकि नेगेटिव वैल्यू के साथ था तो यहाँ पे नेगेटिव भी डाले हैं, और नेगेटिव और नेगेटिव क्या हो जाए, नेगेटिव और पॉजिटिव क्या हो जाता है, यहाँ पे नेगेटिव हो जाएगा, ये वाला टर्म क्या हो जाएगा पॉजिटिव हो जाएगा, ये वाला टर्म क्या हो जाएगा नेगेटिव हो जाएगा। अब नेगेटिव जेड वन को इधर शिफ्ट करा देंगे, इधर भी जेड वन है इधर भी जेड वन है, क्या हो जाएगा टू जेड वन जीरो जो है यहाँ पे हो जाएगा, ये भी जेड वन जीरो है ना, ठीक है। ये टू जेड वन जीरो इसका वैल्यू हो जाएगा Z F plus Z one minus Z two. आप सॉल्व करके देखो, प्लस वाला टर्म को, प्लस वाला टर्म को मैं पहले ले लिया यहाँ पे और माइनस वाला टर्म को बाद में ले लिया यहाँ पे, समझ में आ रहा है, ठीक है। इसको यहाँ ले लिया, इसको यहाँ ले लिया, इसका साइन में कोई चेंजेस नहीं होगा, साइन में कोई चेंजेस नहीं होगा, आपको साइन में कोई चेंजेस नहीं करना है, माइनस वाला को माइनस के साथ लिखना है, प्लस वाले को प्लस के साथ लिखना है, ठीक है जी। अब यहाँ से टू को इधर शिफ्ट कराएंगे इस साइड में, तो यहाँ चूंकि मल्टीप्लाई में है, यहाँ पे क्या आ जाएगा डिवाइड में आ जाएगा, मतलब ये क्या हो गया वन बाई टू, और सारा टर्म यहाँ पे लिख दिया। इक्वेशन नंबर सेवन हमारा बन के तैयार है। इसी इक्वेशन नंबर सेवन से हम प्राइमरी न्यूक्लियाई जो बना हुआ है, जो आपका यूरेनियम 235 के टूटने के बाद पहला जो न्यूक्लियाई बनता है जेड वन जीरो, उसका मास हम, उसका Charge हम यहाँ से निकाल लेंगे, मतलब उसमें कितना प्रोटॉन की संख्या है इक्वेशन नंबर सेवन से निकालेंगे, ठीक है। इसी तरह इक्वेशन छः, इक्वेशन छः यहाँ पे दिख रहा है आपको, इक्वेशन छः में माइनस जेड वन जीरो जो वैल्यू निकाले थे इक्वेशन तीन में, ठीक है, minus Z one zero equation number तीन को देखो, वहां की वैल्यू को हम यहाँ पे डायरेक्ट रख देते हैं, तो यहाँ पे आपको सीधा सीधा, चूंकि यहाँ भी इक्वेशन नंबर छः में क्या है, यहाँ पे आपको देखोगे इक्वेशन छः में यहाँ पे माइनस जेड वन ज़ीरो है, है ना जी। तो माइनस जेड वन ज़ीरो की वैल्यू क्या हो गई, ये पूरा Z two minus Z two zero minus Z one है ना, इसको हम यहाँ पे रख देते हैं सीधा सीधा। तो जेड टू माइनस सेम चीज है, Z two minus Z one minus Z two zero minus Z one आ गया, ठीक है। जेड टू माइनस को अगर हम इधर शिफ्ट कराएँगे तो क्या हो जाएगा, इधर टू जेड टू ज़ीरो या टू नॉट कह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, नॉट भी कह सकते हो, जीरो भी कह सकते हो। तो यहाँ पे ये वैल्यू क्या बच गया, Z two minus Z one जो है बच गया। ठीक इसका अपोजिट यहाँ पे, यहाँ पे Z one minus Z two था, यहाँ पे Z two minus Z one हो गया, ठीक है। और टू को इधर से शिफ्ट किए नीचे में तो यहाँ पे क्या हो गया, डिवाइड में आ गया। जैसे पहले किए थे वैसे ही यहाँ पे इतना ही मैथमेटिक्स आपको ध्यान देना है। अगर और एक बार देखना चाहते हो तो रिवाइज करके देख लेना भाई, टाइम चूंकि बढ़ रहा है इसलिए मैं आगे बढ़ता हूँ, ठीक है। अब अगला जो स्लाइड है इसमें इक्वेशन सेवन और इक्वेशन एट की सहायता से प्राइमरी फ्रेगमेंट जो होगा न्यूक्लियाई उसका प्रोबेबल Charge निकाला जा सकता है। एक्चुअल Charge पता नहीं, प्रोबेबल Charge निकाला जा सकता है। जैसे आपको क्वेश्चन दे दिया, प्लूटोनियम जिसका प्रोटॉन की संख्या क्या है यहाँ पे चौरानबे है और उसका मास कितना है दो सौ उनचालीस है। ये टूटता है किसमें, एक्स और वाई में, एक्स वाई हमको नहीं पता क्या है, इसी को डिटरमाइन करना है और साथ साथ में हमको डिटरमाइन करना है यहाँ पे जेड वन जीरो और जेड टू जीरो जो उसका पहला फ्रेगमेंट है उसका, और ये पूरी सीरीज होगी यहाँ पे। और फाइनल में बना क्या है, जेड वन और जेड टू की वैल्यू यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है। जेड वन जेड टू लिखा नहीं होगा, आपको फाइनली जानना है कि फाइनल जो स्टेबल न्यूक्लियाई होगा वो क्या होगा, पहला वाला जेड वन होगा, दूसरा वाला क्या होगा, जेड टू होगा, ठीक है। तो यहाँ से आपको इन दोनों का वैल्यू निकालना है। तो इसके लिए सॉल्यूशन क्या हो जाता है, छोटा सा सॉल्यूशन है, आप यहाँ पे देख सकते हो। फॉर्मूला जो था हमारा, फॉर्मूला जो था वो क्या था, जेड वन जीरो का Z one minus Z two, मतलब one by half, one by half Z F plus Z one plus Z two, ठीक है। इसमें जेड एफ क्या था नाइन्टी फोर, जेड वन क्या था, जेड वन यहाँ से थोड़ा सा इसको मैं ऊपर कर देता हूँ, है ना, दिखेगा कम से कम। जेड, जेड वन की वैल्यू जो है आपका कितना है, फोर्टी टू है, जेड टू की वैल्यू क्या है, फिफ्टी सिक्स है। जिसको जोड़ दो और इसमें से घटा दो तो आता है कितना, अस्सी, अस्सी को आधा कर दोगे तो क्या आ जाएगा, चालीस। मतलब जो जेड वन पहला वाला फ्रेगमेंट है उसका मास मास नंबर तो सौ ही होगा क्योंकि आइसोबारिक है, ठीक है। लेकिन परमाणु क्रमांक या फिर प्रोटॉन की संख्या क्या होगी, चालीस होगा। और चालीस परमाणु क्रमांक जो होता है वो जर्कोनियम का होता है, आप पीरियोडिक टेबल में देख लेना। इसी प्रकार जेड टू जीरो का जो वैल्यू निकालते हैं वो भी जेड टू जीरो वाला फॉर्मूला लगा के यहाँ पे यहाँ पे बस आपको पलटना है, ठीक है जी। जो जेड वन की वैल्यू है वो यहाँ आ जाएगी और जेड टू की वैल्यू आ जाएगी वो यहाँ आ जाएगी। इसको जोड़ के इसको बयालीस घटाने पर क्या आता है, एक सौ आठ। एक सौ आठ का आधा क्या हो जाएगा, चौवन। और चौवन जो होता है वो किसके लिए होता है, जेनॉन के लिए होता है। और मास नंबर तो दिया हुआ है क्वेश्चन में ही कि वन थर्टी एट होता है, ठीक है। इस तरह से जो है हम कैलकुलेशन करके यहाँ से एक्स और वाई का जो एक्चुअल Charge distribution है वो निकाल सकते हैं, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, और अगर समझ में नहीं आया तो भाई क्या कर सकते हैं, है ना, कैपेसिटी तो होना चाहिए। अगर आप MSc में हो तो फिर इतनी कैपेसिटी तो है कि टर्मिनोलॉजी आपको समझ में आना चाहिए, और नहीं आया तो भी आप रिपीट करके देख सकते हो वीडियो, कोई बंदिश तो है नहीं, है ना जी। तो नेक्स्ट वीडियो के आने तक के लिए आप सभी को जय जय राम, है ना, और आप सभी का दिन शुभ हो। धन्यवाद।